नमस्कार दोस्तों, इस समय की बेहद बड़ी खबर सामने निकल के आ रही है। कर्नाटक विधानसभा चुनाव को लेकर के तमाम एग्जिट पोल सामने निकल के आ चुके हैं। जी हां दोस्तों, आंकड़े काफी चौंकाने वाले हैं, जिसमें बीजेपी का सुपड़ा साफ होता हुआ नजर आ रहा है। एक एक करके सभी एग्जिट पोल को विस्तार से जानेंगे। दोस्तों, पहले आप लोगों को बताते चलें, यहां पर कर्नाटक के अंदर कुल 224 विधानसभा की सीटें हैं और बहुमत का आंकड़ा 113 है। बताते चले, पहले एग्जिट पोल में यहां पर एबीपी न्यूज सी वोटर का एग्जिट पोल है, जिसमें तिरासी से पचानवे सीटें भाजपा को मिलती हुई दिखाई गई हैं, जबकि कांग्रेस पार्टी को 100 से 112 सीटें, जेडीएस के खाते में 21 से 29 सीटें, यानी कि कुल मिलाकर के कांग्रेस पार्टी बहुमत के काफी करीब है। और वहीं न्यूज़ नेशन के सर्वे में यहां पर 114 सीटें बीजेपी को दी गई हैं, कांग्रेस को छियासी, इक्कीस सीटें जेडीएस को। और वहीं रिपब्लिक टीवी के एग्जिट पोल में पचासी से 100 सीटें बीजेपी के खाते में दिखाई गई हैं, चौरानवे से 108 सीटें यहां पर कांग्रेस के खाते में, जेडीएस को 24 से 32 सीटें। और वहीं जन की बात एग्जिट पोल की करें यहां पर, जिसमें चौरानवे से 117 सीटें भाजपा, इक्यानवे से 106 सीटें कांग्रेस, 14 से 24 जेडीएस। और वहीं टीवी नाइन भारतवर्ष के एग्जिट पोल के आधार पर देखें तो 88 से अट्ठानवे सीटें भाजपा, निन्यानवे से 109 सीटें कांग्रेस, 21 से 26 जेडीएस। जी न्यूज़ के एग्जिट पोल के अनुसार यहां पर उनासी से चौरानवे सीटें भाजपा, कांग्रेस के खाते में 103 से 118, जबकि जेडीएस के खाते में 25 से 33 सीटें। यानी कि कुल मिलाकर के देख सकते हैं, ज्यादातर एग्जिट पोल में कांग्रेस पार्टी बहुमत के करीब है या तो बहुमत का आंकड़ा पार करती हुई नजर आ रही है। दोस्तों दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर कीजिएगा और आप लोगों के अनुसार किस पार्टी की सरकार बन सकती है कर्नाटक के अंदर, भाजपा या कांग्रेस, आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा आपकी पसंदीदा पार्टी का नाम। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।